हाँ तो पारक अब तो आपसे स्वागत हो आँग का में मुद्दा क्या में मुद्दा यह कि आपको कई सूज निपढ़ ऊजी का मैं रहोगा इन सिक्योर के घर साल भरती आती है कि नहीं आती है दूसरी बाती है और पिछले पांची साल का रिकोरड बता दूम माठेंचन लो बदल जाता है तो जो बच्चा फर्स्ट एर सेकंड इयर में वो जरार वीडियो को ढंग से देख लो ताकि साल अपने खराब नियों बरबाद नियों अगर इसको जोइन करना चाहते हैं तो इसकी फीस यह से दस जार है लेकिन तीन हजार नो सो निन्यान नम आपको मिल जाए अगर आप मेरा कूपन कर दिस्केप्सेंट पर और श्क्रीन पर दिख रहा है अगर इसका भी उस करते हैं तो 50 फूर और कम हो जाएंगे आपकि अधी बात समूझ में दूसरी बात वीया है सर्व सुरक्षा बेच जिसमें क्या है मद्द प्रदेश वनरक्षक जेल पहक्र प्राइस कितनी है तीन हजार से ज्यादा है इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में तो मिली जाएंगे प्लस महाँ पर अगर आप लगाओगे तो 500 रुपे का और डिस्काउंड मिल जाएगा अगर आपको लगता उची थे आपकी जो भी सब्सक्राइब में सेलेक्ट होने का उसमा अगर यह योगदान कर सकता तो बिल्कुल आप जूड़ी हो कोई दिक्कत नहीं है ठीक है बांकि में मुद्दे की बात भी है तुम यह बताओ प्रिचार प्रसार बाद में करना पहले यह बताओ कि सिलेवस हर्चाल चेंज होता है कि नहीं होता है पिसले 5 साल का रिकोर्ड बताता हूं जो बच्चा है इसा कंफ्यूजन में बिगनर उसको बता रहा हूं इसका क्या सिस्टम है हर साल मतलब यह साल वर देखने को नहीं मिलेगी लेकिन 30-30 तारीक दिसंबर मतलब साल खतम होने में सिर्प 1-2 दिन बचते जब इनका इस साल नोटिफिकेशन आया है मतलब मान लीजे कि 2024 चल रहा है तो दिसंबर 2024 में मतलब दिसंबर खतम होने वाला तर जब नोटिफिकेशन आता है इसका बहले उसकी एक्जाम 25 में लेंगे 26 में 27 में लेंगे लेकिन इस 2024 की एक्जाम जरूर होई यह फिर 25 की भी 26 की भी हर साल बहुर्ती निकलेगी कि ने निकलेगी ने निकलेगी खर साल एक्जाम होगी की ने होगी लेकिन हर साल उसका रूस्पर होकेशन इस बात की को ड़नटे रहा है आहीज होगी अब मालो 24 की भर्तीज सार्या चीज होगी अब मौन सिलेक्ट काफी पर्ट होग or every ten यें 2019 का result 2020 में जो deputy collector बन चुके है already, उनका वो बन गए 20 में, लेकिन उसके बाद 19 का result बाद में आया, मतलब जो पहले हुई थी वो exam, उसका result बाद में आया, तो वेक्ति क्या हुआ है, दोनों जग़े DSP deputy collector बन गए, 20 में बन गए, 19 में बन गए, तो यसा होता है, तो हर साल वेकेंसी तो आती है, चाहे कुछ भी हो जाए, 0 year कभी नहीं होता है, यह maximum time यही हुआ है, कि 0 year नहीं हुआ है, अब तुमारे किसमत तुमने आप इत्ते कर दे कि तुमारे time पर vacancy नहीं है, तो उसमें कुछ नहीं कर सकते है, लेकिन मोटा मोटा कह सकते हैं, कि हर साल vacancy आईगी यह सीधी बात है, दूसरा मुद्दा क्या है, दूसरा यह हर साल कितने post आती है, कितनी post आती है, हर साल, इसा हुआ कि इत्ती कम post आईए, क्योंकि इसके पहले जब अभी आई थी ना भड़ती जब 400-400 post आगई थी, आई बास समझ में, तो इसा सिस्टम रेता है, लेकिन मोटा मोटा पकड़ सकते हैं, कि 200-200 पद हर साल आते हैं, कभी ज़्यादा कभी कम, और यह maximum time देखा गया, कि जब भी पदा आते हैं, उसको बढ़ाया जाता है, ठीक है, तो आप एक दिमाग में बेठना कि कितने पद हर साल आते हैं, तो 200-200 पद इतने लगभग आते हैं, लेकिन 5 साल का रिकोर्ड अगर उठा के देखोगे, तो सिर्फ इस साल ही सबसे कम पदा आये, वांकि maximum time अच्छे पदा आ जाते हैं, कभी 400 तक भी चले जाते हैं, लेकिन 200-200 के पद लगभग आते हैं, इसके वाला हो कि अब यह 5 साल में सिलेबस बदलता है, बिल्कुल नहीं बदलता 5 साल में, सिलेबस जरूरी नहीं कि 5 साल में बदले, 5, 6 में, 7 में, 8 में, 9 में, 10 में, कभी बदल सकता, लेकिन average अभी तक का, अगर देखें पिछले कुछ सालों का, तो 5 साल में बदलता, जैसे अभी की बात का है, तो अभी 5 साल भी नहीं लिए, 4 साल में ही बदल दिया, कैसे बदल दिया, 2019 का जो एक्जाम हो था, पुराने पेटन पे हुआ, 20, 21, 22, 23, ठीक है, 23 तक एक्जाम हुआ, 24 वाला जो एक्जाम हुआ है, MPPSC का, यह new pattern पे हुआ है, new syllabus पे हुआ है, तो अब देखो, कि तब 20, 21, 22, 23, मतलब 4 साल के अंदर ही, 5 साल भी नहीं हुए, 4 साल के अंदर ही syllabus को बदल दिया गया, आई बास समुझे, और आगे भी बदलेगा, यह जरूरी नहीं कि हर साल यही रहे, बदलने का मतलब, यह कुछ चीज़े, उसकी exam का pattern बदल दिया, यह paper अब तुमारा डेर सो का नहीं होगा, तीन सो का होगा, यह कर दिया, इसमें part A नहीं रहेगा, part B रहेगा, लेकिन maximum चीज़े वही रहती है, कुछ चीज़े लग उससे जोड़ती है, यह सिस्टम होता, कुछ चीज़े बदलती, मोटा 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 में बोलू कि, अगर मानुला आपने जी जान लगा, खुब मेहनत करी, हमने खुब दिन रात एक कर दी, लेकिन हमने यह सब करा, उसके बाद मानुला आपने पूरा स्लेबस पढ़ा है, तो उसका लगभग लगभग 40-50% मेक्सियम बदलता है, पूरा कभी नहीं बदलता, कभी ऐसा नहीं होगा कि हिस्ट्री के दी, हम तो हिस्ट्री पूछेंगे इज नहीं अब तुमसे, यह कभी नहीं होगा, पूरा कि दास से कुछ क्या चाइना की हिस्ट्री पूछेंगे, इसा कभी नहीं होता है, अब मैं तुमको यह चीज़ बता दी, अब इसका लाव क्या होता है, इसका लाव कुछ बच्चों को यह पीसी की तैयारी वाकई में करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, देखो, मोटा मोटा मैं आपको एक टाइम डूरेशन बताज़ दाओ, अगर आप पीसी की तैयारी बहुत बार इसा होता है, जिसे मैं अभी 4-5 दिर लगी कॉल पे बच्चेस बात करी, और भहिया हमारा घरबाल में दो साल में कुछ नहीं होना है, डेर साल मिनिमम डेर साल के अंदर तुमारा स्लेवस कंप्रेट होगा, डेर साल चाहिए ही चाहिए, तुम भले कि इत्ती बड़ी बलनम हो, उससे कोई फरक ने पड़ता, अगर तुम पीसी की तैयारी स्टार्ट कर रहो, तुमारा आर्ट्स बेग्राउंड नहीं था, या तुमको हिस्ट्री पॉल लेकिन हमको जोइन करने, लेकिन प्रोपर गाइडेंस कोन सी कोचिंग करें क्या करें, तो अगर किसी भी कोचिंग में एडविशन ले रहो एक बार संपर कर लेना, अपन करवा देंगे तुमका इसा भूवा तो अशाब कम जयाद आप कर देंगे, इसा रलके में मत लेना, बुरा मत मानना है तुम्हारा बड़ावा है होने के नाते में इसा बोलता हूँ तो भया अब क्या करना है अगर तुमको कोचिंग जोइन करना है पीस से रेटेट कुछ भी जादा बड़ा डावट है स्टेटेजी बुकलिस्ट अगरा का तो आप डारेक्ट मुझे संपर कर सकते इस्टाफ का नंबर में दे रहा हूं उनसे बोल देना सीनु सर से बात करवा दो आपकी बात करवा देंगे और अगर हो सके इंदोर में अगर आ रहो कोचिंग जोइन करने आ रहो इस पेसली तो ए दहने बाद जय ही जय भाद और हां आप मुझे से मेरे चैनल से कपसे जुड़े हूं जब मेरे कितने सब्सक्राइबर थे तब से आप जुड़े वह मुझे कमेंट करके बताना ठीक है धन्य बाद जय ही जय भाद टाटा बाई बाई